Hey student, welcome once again. बच्चों, आज की इस वाले वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 25A का जो इलेवंथ नंबर वाला क्वेश्चन है ना, इसे सॉल्व करना सीखेंगे। ये देखो बाकी क्वेश्चन से थोड़ा हट कर है। हट कर क्यों है? क्योंकि इसमें आपको ना, अगर आपको ये क्वेश्चन बनाना है question number 11 और question number 12, तो आपको फिर वो जो कार्ड्स खेला जाता है ना, आप देखना बड़े लोग कार्ड्स खेलते हैं, वो आपको सीखना पड़ेगा। मतलब ये खेलने नहीं सीखना है, बस आपको उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेनी है। तो मैंने स्टार्टिंग का जो वीडियो बनाया था इंट्रोडक्शन वाला, उसमें मैंने आपको बेसिक चीज़ें बता दिया था कि एक कार्ड के अंदर क्वीन कितने होते हैं, है ना, डायमंड के कार्ड कितने होते हैं, रेड कार्ड किसे कहा जाता है, ब्लैक कार्ड किसे कहा जाता है। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखा तो ज़रूर देख लेना, ताकि आपका जो डाउट है इसमें एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए, तभी आपको ये क्वेश्चन पूरा समझ में आएगा। ठीक है, नहीं तो फिर बस यही होगा कि आप रट लोगे जो जो चीज़ें इसमें दी गई हैं, केवल आप उसके बारे में रटोगे और अगर डिटेल में नहीं समझोगे ना कि जो यहाँ पर आपको दिया हुआ है, अगर आपने मान लो वीडियो नहीं भी देखना तो आप अपने से थोड़ा सा यहाँ पर रीड कर लेना। ये जो दिया हुआ है ना ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव बोल रहा हूँ, फिफ्टी टू कार्ड्स के बारे में, इन कार्ड्स के बारे में थोड़ा सा जान लेना कि कार्ड्स कितने होते हैं एक्चुअल में। ठीक है, टोटल देखो 52 कार्ड्स होते हैं। अब उसमें है ना 13 कार्ड्स होते हैं अलग अलग 4 टाइप के, जैसे स्पेड्स का 4 कार्ड, 13 कार्ड होगा, का क्लब का हमारा 13 होगा, हार्ट का 13 होगा, डायमंड का 13 होगा। ठीक है, उस तरीके से इन दोनों को क्या कहा जाता है, ब्लैक कार्ड कहा जाता है। इन दोनों को हम लोग रेड कार्ड कहते हैं। सभी के अपने अपने किंग होता है, अपना क्वीन होता है। जैसे देखो यहाँ पर हमको स्पेड के किंग, क्वीन और जैक के बारे में दिया गया है। जैक का तो वैसे क्वेश्चन नहीं है आपके में, फिर भी जानना जरूरी है कि जैक भी होता है। तो इस तरीके से आपको नॉर्मल सी जो चीज़ें होती हैं उनको ज़रूर जानना है आपको। ठीक है, तो स्टार्टिंग का वीडियो जो मैंने बनाया था वहाँ पर और डिटेल में समझाया मैंने, तो वो ज़रूर देख लेना आप। चलिए स्टार्ट करते हैं। और फिलहाल जो इन क्वेश्चन में जो हमें जिन चीज़ों के बारे में दिया हुआ है उनको मैं आपको समझा देता हूँ कि कैसे सॉल्व करना है और उनका जो Probability है वो क्या है। पहले ये रीड कर लेते हैं question. One card is drawn at random from well shuffled deck of 52 cards, यानी कि 52 कार्ड्स को अच्छे से मिला लिया गया है और उसमें से एक कार्ड निकाला जा रहा है। ठीक है, तो find the probability that the card drawn is, यानी कि ये बताइए कि कितना Probability है, कितना चांस है कि जो कार्ड निकाला गया है ना वो क्या हो, एक किंग हो, एक स्पैड हो, एक रेड का क्वीन हो, या फिर एक ब्लैक एट हो। ठीक है, तो ब्लैक एट के बारे में आपको उसमें नहीं दिया हुआ है, अभी मैं आपको क्वेश्चन में समझा देता हूँ। आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखो सबसे पहले आप इस तरीके से लिख लेना कि टोटल नंबर ऑफ कार्ड वहाँ पर कितने हैं। तो हमारे पास टोटल कार्ड है 52। अब उसमें नंबर ऑफ किंग कितने हैं, यानी कि किंग जो होता है उसका कार्ड कितना है वहाँ पर। तो मैंने आपको बताया ना, स्पेड का भी एक किंग होगा, क्लब का एक अलग किंग होगा, हर्ट का एक अलग किंग होगा और डायमंड का एक अलग किंग होता है। तो टोटल 4 किंग होते हैं। उसी तरीके से फोर, टोटल 4 क्वीन भी होते हैं। तो यहाँ पर नंबर ऑफ किंग में आप क्या करना, 4 लिख देना। ठीक है, इसका मतलब जो Probability है हमारा किंग आने का, तो यहाँ पर आप कैपिटल पी लिख करके शॉर्टकट में नीचे में किंग लिख दो कि किंग के आने का जो Probability है वो कितना हो गया, तो न्यूमरेटर में हमारा 4 हो जाएगा बिकॉज 4 किंग है, और डिनोमिनेटर में 52 हो जाएगा क्योंकि टोटल वहाँ पर 52 कार्ड्स हैं। बस इनको कट कर लो आप आपस में। तो देखो 4 1 जा 4 हो गया न्यूमरेटर में, नीचे में 4 1 जा 4 हुआ, 5 में से 4 कट हुआ बचा 1, वो आगे जाकर के इसको 12 बना देगा, तो 4 3 जा हो जाएगा हमारा 12, यानी कि जो किंग के आने का चांस है वो 1/13 है। ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व। उसी तरीके से आपको सेकंड सॉल्व कर लेना है। सेकंड में क्या बोला गया था, ए स्पैड, तो स्पैड के आने के चांसेस कितने हैं, तो टोटल वहाँ पर स्पैड्स कितने होते हैं, 13 स्पैड्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप लिखोगे पहले तो नंबर ऑफ स्पैड या फिर स्पैड्स कर दो। तो टोटल स्पैड्स कितना होता है, थर्टीन होता है। तो प्रोबेबिलिटी जो होगा हमारा स्पैड के आने का वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारा थर्टीन बाई में फिफ्टी टू। हमेशा जो टोटल नंबर होता है उसको नीचे लिखते हैं और जिसके बारे में भी पूछा जा रहा है प्रोबेबिलिटी जिसकी भी हमको बतानी है उसके नंबर को ऊपर लिखा जाता है। बस अब इसको भी कट कर लो आप, थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, यानी कि स्पेड के आने का जो चांस है वो वन बाई फोर है। कितना सिंपल था। आगे चलते हैं, थर्ड वाला सॉल्व करते हैं। थर्ड में हमें क्या दिया हुआ है इसमें, ए रेड क्वीन। तो देखो क्वीन भी वहाँ पर चार होते हैं, लेकिन रेड क्वीन हमको यहाँ पर साफ साफ बोल रहा है, ठीक है। क्वेश्चन में हम दिमाग लगा के आपको सॉल्व करना है ना, इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। देखो कार्ड मैंने आपको बताया ना टोटल फोर टाइप का होता है, स्पैड होता है, क्लब होता है। स्पैड और क्लब के ग्रुप को हम लोग ब्लैक कार्ड कहते हैं, ठीक है। उसी तरीके से एक हार्ट होता है और एक डायमंड होता है। हार्ट और डायमंड के कार्ड को रेड कार्ड कहा जाता है। तो हार्ट का क्वीन और डायमंड का क्वीन दोनों रेड के अंदर आ जाएंगे, रेड क्वीन दोनों कहलाएंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे नंबर ऑफ रेड क्वीन, ठीक है। चाहो तो आप इसमें बता भी सकते हो, ब्रैकेट में करके इस तरीके से लिख भी सकते हो कि एक हमारा हार्ट की क्वीन हो जाएगी, ठीक है, और एक हो जाएगा हमारा डायमंड वाली क्वीन, ठीक। ये दो क्वीन होते हैं रेड वाले, ठीक है। तो ये हमारा दोनों क्वीन इक्वल करके आप लिख दो टू, तो इसका जो प्रोबेबिलिटी बनेगा, तो probability of queen, red queen पूरा लिख लो, रेड क्वीन, क्योंकि क्वीन लिखोगे तो टोटल फोर क्वीन होते हैं, लेकिन केवल अब आपको रेड क्वीन पूछा है तो probability of red queen equal to two by fifty two. बस इसको भी कट कर लो, तो ये टू वन जा टू हो जाएगा ऊपर में, नीचे में टू टू जा फोर हुआ, वन बच गया, वो आगे जाकर इसको ट्वेल्व बना देगा, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, यानी कि वन बाई ट्वेंटी सिक्स जो चांस है वो रेड क्वीन के आने का है। उसी तरीके से जो लास्ट हमारा क्वेश्चन है उसमें हम लोग बोला गया था कि ए ब्लैक एट, अब ब्लैक एट कितने होते हैं, तो ब्लैक एट भी टोटल फोर होते हैं, लेकिन ये एट जो होते हैं, एट जिसको बोला जाता है वो टोटल फोर होते हैं, लेकिन ब्लैक एट बोला गया है यहाँ पर, तो फिर से वही हो जाएगा कि ब्लैक वाला कौन कौन सा, एक स्पेड वाला हमारा और एक हो जाएगा क्लब वाला। तो क्लब का जो एट होता है उसको भी उसका एक कार्ड हो गया, और हमारा जो स्पेड का एट होगा उसका एक कार्ड हो गया, तो टोटल ब्लैक वाले कितने हो गए, दो हो गए, समझा ना। जैसे रेड वाले दो हुए ना, हार्ट और डायमंड वाले, उसी तरीके से जो ब्लैक एट होता है वो नाम होता है एक तरह से आप कह लो, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखोगे नंबर ऑफ ब्लैक एट, ठीक है, और इक्वल करके बता दोगे टू कि टोटल जो ब्लैक एट होते हैं वहाँ पर टू होते हैं। चाहो तो इसमें भी आप ब्रैकेट में लिख सकते हो कि एक स्पेड वाला होता है और एक क्लब वाला होता है। तो इसका भी जो प्रोबेबिलिटी होगा ब्लैक एट का, मैं यहाँ पर बस ई लिख देता हूँ शॉर्टकट में, ठीक है। तो ये हम इसका चांसेस कितना हो जाएगा, ये भी हमारा टू बाई फिफ्टी टू हो जाएगा, क्योंकि दो टोटल टू कार्ड है ब्लैक एट वाले, और हमारे पास एक्चुअल में जो टोटल आउटकम है वो फिफ्टी टू है, तो टू बाई फिफ्टी टू, इसको भी कट करेंगे तो वन बाई ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको इनको सॉल्व करना है, बस आपको पता होना चाहिए कार्ड्स के बारे में, उसके बाद आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो I hope आपको यहाँ पर ये समझ में आ गया होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो question number 12 है वो भी कार्ड से रिलेटेड है। एक बार आप खुद से ट्राई करो सॉल्व करने का, नहीं समझ में आएगा तो वीडियो तो मैं बनाऊंगा ही, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you for watching.